एक small और quick needle ले सिखेंगे जिसमें सिफ एकी stitch यूज़ करनी है और इसे thick बनाना है ताके दिखाई दे तो मैंने इसके लिए 10 strings लिए है silk thread के आप कोई भी thread यूज़ कर सकते हैं anchor thread या कोई भी thread यूज़ कर सकते हैं जो आपके लिए easy हो तो सबसे पहले thread को attach करेगे edge पे ये thread attach हो गया है अब इसकी technique ऐसी है कि थोड़े से distance पे हमें needle को फिर से insert करना है और ये जो सारी strings है इसे नीचे रखना है needle के इस तरह से और इसे यहाँ पर इस तरह से लेना है फिर से same step repeat करते रहें है थोड़े से distance पे हमें needle को insert करना है और thread को needle के नीचे से लेना है इस तरह से और इसके ऊपर से इस तरह से लेते हुए इसे निकाल देना है फेब्रिक से तो इस तरह से यह design बनते चाहेगी अज़ खेवान देना है झाल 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 कि यह जो फ्रंट में आएंगे इस तरह से वेवी निखाए देगी नॉटी डेजाइंग नॉट दिखेंगे इसमें कि यह जो फिरे इसने पिए इसमें तरह भाया रहात थ monitor द including नॉटी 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 नॉट परोता भी में ओंगे इस वेजिए जया आपाँ वे एवद़गार वे झाहां कि ऱुट इस तरह से ये लेज को कम्प्लीट करेंगे इस खरह में झाल ये लेजब सकता है झाल झाल